हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल tricky foods में एक बार फिर से स्वागत है। चलिए आज bharwa baingan बनाना सीखते हैं। यह खाने में भी बेहद स्वादिष्ट है और बनाने में बहुत आसान। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और अगर ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर ठोकिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं और नोट करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स।
तीन मीडियम साइज़ प्याज लेते हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा, छः सात लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च, एक चम्मच सौंफ, नमक आधा चम्मच या स्वाद अनुसार, और इनको मिक्सी में पीस लेते हैं। डेढ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर, आधा टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून कश्मीरी मिर्च, एक टेबल स्पून कसूरी मेथी, आधा टेबल स्पून गरम मसाला, तेल तीन बड़े चम्मच, 250 ग्राम छोटे साइज़ के बैगन, प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, सौंफ और नमक को एक साथ मिक्सी में डालकर पीस लेते हैं और एक स्मूथ पेस्ट बना लेते हैं। अब बैगन को चार भाग में काट लेते हैं और इसे चेक करते हैं कि इसमें कीड़ा वगैरह तो नहीं है। ऐसे आराम से चेक करिए दोनों साइड से, इसमें कीड़ा नहीं है। और इसे नीचे डंडी से जुड़ा रहने देते हैं इस तरीके से। अब इसी तरह से एक एक बैगन काट लेते हैं। चलिए इसमें पानी डाल देते हैं। इससे क्या होगा, बैगन काले नहीं होंगे। अगर इसमें पानी नहीं डालेंगे तो बैगन का कलर चेंज हो जाएगा। अब तेल गर्म हो गया है और इसमें जीरा डाल देते हैं। इसमें ये प्याज का जो पेस्ट बनाया था वो डाल देते हैं, प्याज, लहसुन, हरी मिर्च का, और इसे अच्छी तरह से चला देते हैं। चलिए गैस थोड़ी धीमी फ्लेम कर देते हैं। इसको धीमे फ्लेम पे ही जो है पकाएंगे। तेज़ फ्लेम पे पकाएंगे तो प्याज जल जाएगा। प्याज अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें कश्मीरी मिर्च ऐड कर देते हैं, कसूरी मेथी, धनिया, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देते हैं और इनको अच्छी तरह से मिला लेते हैं। थोड़ा सा इसमें हम पानी का छींटा भी देंगे, जिससे क्या होगा, मसाला अच्छी तरह से भुन जाएगा।
अब इसको एक कटोरी में निकाल लेते हैं। अब इसको बैगन में चम्मच की सहायता से भरते हैं। आप हाथों की सहायता से भी भर सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से फिल कर दीजिएगा पूरा चारों तरफ से। एक एक करके सभी बैगन मसाले से फिल कर देते हैं। अब अच्छी तरीके से फिल कर दीजिएगा और जो मसाला बचा हुआ है बाद में इसको भी इसी के साथ भून लेंगे। चलिए, इन्हें चाहें तो आप लपेट भी सकते हैं किसी धागे वगैरह से। आप पैन में ऑयल डाल देते हैं, ज़्यादा ऑयल नहीं डालते हैं और इसमें एक एक करके सभी बैगन रख देते हैं और ये बिल्कुल धीमी फ्लेम पर पकाते हैं और जो मसाला बचा हुआ है उसको भी इसी में ऐड कर देते हैं और इसको अच्छी तरीके से कवर कर देंगे। ये अपने ही आपके पानी में पक जाएगा। चलिए ये पलट के देखते हैं। देखिएगा ये हल्के हल्के पक चुके हैं। पानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ी, चाहे तो आप हल्का सा पानी का छींटा दे सकते हैं। चलिए फिर इसे कवर कर देते हैं। अब देखते हैं, देखिए कितने अच्छे पक चुके हैं। आप इन्हें दो तीन बार पलट सकते हैं। अब आप इसमें धनिया ऐड कर दीजिएगा। बहुत ही सुंदर बने हुए हैं और बहुत ही स्वादिष्ट हैं। बस बन चुके हैं ये। अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। चलिए सभी निकाल लिए ये। झटपट तैयार है bharwa baingan, बहुत ही स्वादिष्ट, चटपटे और jaykedar.
लीजिए तैयार है bharwa baingan. और bharwa baingan को आप चावल, नान, पराठा, लच्छा या पूड़ी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। यह बहुत ही चटपटी और बेहतरीन स्वादिष्ट डिश है। आप इसको घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। यह बनाने में भी बहुत आसान है। और दोस्तों, अगर हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर यह वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और फिर भी कोई क्वेरीज हो, कुछ पूछना हो, कोई सवाल हो तो आप जो है कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट ज़रूर करिएगा।